हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? I hope कि आप सब अच्छे होंगे, मैं भी ठीक हूँ। और फिर पार्ट टू है ये ये भी मैं उसी वीडियो के बाद में अपलोड कर दूँगी ताकि लखन भैया और सपना जी को जो भी मैसेज मैंने दिया है, I think कि वो मेरी बात को समझेंगे। अगर वो मेरे वीडियो को देखेंगे तो ज़रूर समझेंगे। और उम्मीद तो यही थी कि वो बेवकूफ़ ना बने, जैसा कि बाकी पब्लिक बनती जा रही थी। और कई लोगों को बहुत ज़्यादा बेवकूफ़ बनने के बाद अभी समझ में आ चुका है कि ये कैसी है। और काफ़ी सारे कमेंट्स आप लोग कर रहे हो, कम्युनिटी मैंने डाल दी है, वापस कम्युनिटी डल चुकी है, आप लोग उस कम्युनिटी को भर दीजिए और मैं कल वीडियो लेकर आऊँगी उसके ऊपर। तो चलिए आज बात करती हूँ Domestic Violence की। देखिए, मैं इस समय कंफ्यूज हूँ कि Domestic Violence इसके ऊपर हुआ है या इनके सास ससुर के ऊपर हुआ है, क्योंकि जो हमने अभी तक इनके वीडियो से देखा और देखने के बाद चीज़ें समझ में आई, तो अगर मेरा वीडियो ये लखन भैया और सपना दीदी देख रही हैं तो मैं उनको भी कहूँगी कि आप लोग भी ध्यान से सुनिएगा जो बातें मैं अभी बोलने वाली हूँ, क्योंकि Domestic Violence जो होता है ये हमारे भारत में ना बहुत ज़्यादा लड़कियाँ इस चीज़ का फ़ायदा उठा रही हैं, गलत तरीके से भी लोगों को फंसाया जा रहा है। तो Domestic Violence जो ये मैडम कह रही हैं कि मेरे ऊपर हुआ Domestic Violence, चार साल पुरानी कहानी सुना रही है कि मेरे पति को इस तरीके से मेरे ऊपर हाथ उठाता था, ये करता था, वो करता था। लेकिन आपने अगर इनको शुरू से नहीं देखा तो मैं आपको बता दूं, जिस टाइम ये सोशल मीडिया पे आई थी, इन्होंने हम लोगों के साथ ये बोला था कि मेरा पति इतना प्यार करता था, मतलब बहुत ज़्यादा केयरिंग था, ये था वो था, फालतू की बातें जो आज बोल रही है ना ये, उसके बिल्कुल अपोजिट था उस टाइम पे जब ये ओ, ओ, मतलब सोशल मीडिया पे आई थी कि मेरा इतना प्यारा पति था और वो भगवान ने मेरे से छीन लिया और मेरे साथ में अभी नहीं है और उसकी वजह से मुझे मेरे ससुराल से बाहर निकाल दिया गया। मतलब आप सोच सकते हो कि ये लड़की हर वीडियो में ये गाना गाती है कि पैंतालीस दिन के बच्चे के साथ मुझे निकाल दिया गया। अब आप मुझे ये चीज़ें बताइएगा, अगर आप मेरे वीडियो को देख रहे हैं तो, कि जो लड़की अपने हस्बैंड की डेथ के ऊपर उसकी तेरहवीं के दिन लिपस्टिक और शॉपिंग कर रही हो, ख़रीद रही हो, है ना, और जो लड़की अपने पति की डेथ के ऊपर बाहर से ऑर्डर करके जोमेटो स्विगी करके मैगी और ये सब चीज़ें आइटम मंगा के खा रही हो, उस लड़की को उस बेटे की माँ क्या कहेगी जिसका बेटा चला गया, है ना। उस लड़की को, उस इंसान को, मतलब उस घर के लोग क्या बोलेंगे, आप मुझे बता सकते हो, है ना। एक तरफ उस लड़के की डेथ के ऊपर मतलब पूरा आप समझ सकते हो कि क्या हाल होता है घर का, जब वो कोई बेटा, जवान बेटा चला जाता है तो बुजुर्ग माँ बाप का क्या हाल होता है, है ना। तो आप सोच सकते हो इस चीज़ को।
उस समय पे उनके ही घर की बहू बाहर से जोमेटो स्विगी करके मैगी वैगी मंगा के खा रही है, प्लस शॉपिंग कर रही है खड़े होके आराम से। तो आप सोच सकते हो इस चीज़ को कि फिर उस घर की माँ या उस घर के बाप का क्या हाल होगा और क्या करेंगे वो लोग। अगर ये लड़की ये हरकतें कर रही है तो इसको रख के क्या अचार डालेंगे वो लोग? आप मुझे सिर्फ इतना बताना। दूसरी बात, इन्होंने बोला कि Domestic Violence होता था मेरे साथ में और मेरी सास की वजह से होता था। तो देखिए, मैं ये बोलूँगी, अगर इतना Domestic Violence तुम्हारे साथ सास की वजह से हुआ तो दो दिन तीन दिन पहले तुम सास के घर लड्डू लेने गई थी, उन्होंने बुलाया था, तुमने मना क्यों नहीं किया कि मैं नहीं आऊँगी? क्यों गई थी उनके साथ? और उनके घर का सामान तुम खा पी के भी आई हो, उनके घर का सामान लेकर भी आई हो पैक करके, और प्लस तुमने वीडियोस भी छापे, चैनल भी उठाया, और फिर उन्हीं को बेवकूफ़ भी बना दिया, उन्हीं उसी देवर को गंदा बना दिया तुमने आके, है ना। उसी माँ बाप के ऊपर इतना गंदा इल्ज़ाम लगा दिया कि अब मैं उनको पोता नहीं दिखाऊंगी, मतलब ब्लैकमेल किया जा रहा है एक माँ बाप को। इन्होंने क्या किया, दो दिन तक उनके घर रही, दो दिन भी क्या ही बोलूँ मैं, तीन दिन ही हो गए, मतलब दो रातें तीन दिन। सुबह निकली ये मंडे को वहाँ से, इनका कहना ऐसा है। तो मैं ये कहूँगी कि जब ये वहाँ पर रह रही थी, उन्होंने इसको बिस्तर के ऊपर, मतलब थी तो ये बहू ना वहाँ की, तो इसने कुछ नहीं किया वहाँ पे। इसके बेटे को भी इनकी सास ने नहलाया धुलाया, सब कुछ किया, खाना पीना भी उन लोगों ने बना के खिलाया, इनको बेड पे सब कुछ मिला, इनको बाहर कुलदेवी की पूजा कराने के लिए लेके गए, वापस लेकर आए, शॉपिंग पे लेके गए, शॉपिंग से वापस लेकर आए, मतलब पूरा अच्छे से, जैसे एक बेटी अपने मायके जाती है ना, उस तरीके से इनको वहाँ पे सब कुछ हुआ। उसके बाद इन्होंने अपने देवर के साथ जो चीज़ें की वो पिछले वीडियो में मैंने बता दिया कि उसका क्या रीज़न था, वो क्यों इनसे घबराता है, क्यों भागता है, क्यों डरता है। वो रीज़न ये था कि इन्होंने उनके ऊपर वो वाला केस पहले किया हुआ है। तो आज की डेट में उसकी नई नई शादी हुई है, उसको अपना घर बर्बाद कोई करना है। मान लो कि ये अंदर बैठी हो और ये कुछ भी इल्ज़ाम लगा दे कि भैया मेरे देवर ने मेरे साथ ये काम कर दिया, तो उसकी बीवी तो कंफ्यूज ही हो जाएगी ना कि भाई मैं इस लड़की को मतलब साथ दूँ या अपने पति का साथ दूँ। और अगर वो झूठ बोल रही है तो वो क्या करेगी, उस वो लड़की का घर उजड़ जाएगा इस लड़की का, है ना। देवर तो चाहता नहीं है कि अपना घर उजाड़ ले, अपनी ज़िंदगी उजाड़ ले, मतलब ये तो दो मिनट में इल्ज़ाम लगा देती है किसी के भी ऊपर, है ना। इसने तो अपने भाई को इतना गंदा बोला हुआ, ये तो अपने पिताजी के लिए बोलती है कि ये मेरे साथ गलत काम करते हैं। तो आपको मैं ये अभी भी बोल रही हूँ कि इन्होंने अपने पिताजी के लिए भी ये बातें बोली है कि मेरे साथ मायके में गलत काम होता है। तो आज भी इसका भाई अगर इसके घर जाता है, वो गाड़ी से उतरता नहीं है बंदा, इसके घर का पानी तक नहीं पीता, आज भी उसके वीडियो में दिखता है ये सब चीज़ें, है ना। तो मैं आपसे सिर्फ इतना कहूँगी कि इतनी दुनिया में इतने लोग गलत नहीं हो सकते, है ना। तो प्लीज़ आप सपोर्ट करने से पहले एक बार सोच लीजिएगा, और जितनी भी सच्चाई मैं बता रही हूँ वो सारा सच है, सब इसके वीडियो में, खुद के वीडियो में है।
जो Domestic Violence का कहानी अब सुनाई जा रही है, मैं ये पूछना चाहती हूँ इनसे कि क्या Domestic Violence हुआ तुम्हारे ऊपर? तुमने तो बल्कि उनके ऊपर Domestic Violence किया, उनके घर का खाया, उनके घर से सब कुछ किया, उसके बाद जैसे आज नीलामी की वैसे ही हमेशा से करती आई हो उन लोगों की। वो बुजुर्ग इंसान कहाँ से पैसा ला के तुम लोगों को शॉपिंग करा रहे थे, कहाँ से नहीं करा रहे थे, उन्होंने कितने अच्छे से रखा तुम्हें अपने घर में, और तुमने घर आके क्या बोला कि अब मैं इनको इनका पोता वीडियो कॉल पे भी नहीं दिखाऊंगी, अपनी वीडियोस में भी नहीं लूँगी, और मैं अपना बच्चा प्राइवेसी में रखना चाहती हूँ, मैं दिखाना ही नहीं चाहती, और मैं अपने सास ससुर से कोई संबंध नहीं रखना चाहती। तो मतलब वो उनका पोता है तो उनका कोई हक नहीं बनता उस पोते पे। तुम्हारा कहने का मतलब ये हुआ, ले लवा के आ गई, मतलब पैसा बूसा सब उन्होंने खर्चा कर दिया और उसके बाद तुमने ये बातें बोल दी, तो क्या फ़ायदा हुआ उन लोगों का? मतलब शरीफ लोगों को दबाया जा रहा है यहाँ पे, ये कहने का मतलब हुआ। Domestic Violence तो आज तक उन लोगों के साथ हो रहा है, तो तुम बार बार ये कहाँ से कहती हो कि मेरे ऊपर हो रहा है? तो मैं इसी चीज़ को बार बार बोलना चाह रही हूँ कि ये गलत है इंसान, ये लड़की ही गलत है, इसकी ना अपने मायके से बनती, ना ससुराल से बनती, ना दुनिया में किसी और से बनती। तो बस इतना ही था वीडियो। मैं मिलूँगी अगले वीडियो में। कम्युनिटी मैंने डाल दी है, आप लोग वहाँ मैसेज कर दीजिए जो आपको मैसेज इनको भेजने हैं, और मैं सुबह वीडियो डालूँगी मैसेज वाला। और प्लीज़ थोड़ा कायदे में रहकर बातें लिखिएगा, क्योंकि गलत शब्द अगर लिखोगे तो मैं डैश डैश करके बातें करूँगी। मैं गलत शब्दों का प्रयोग नहीं करना चाहती अपनी वीडियोस में। I hope कि आप लोग मेरी कंडीशन भी समझेंगे, ठीक है। तो मैं मिलती हूँ आपको अगले वीडियो में। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना और ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करना, ताकि लखन भैया या सपना या कोई भी मेरा वीडियो जिनको मैं टैग कर रही हूँ देखे, उन तक पूरी सच्चाई जाए कि मेरे साथ साथ कितने लोग और भी जानते हैं इनको अच्छे से। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।